नमस्कार, मैं हूं अमित और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप सेवन best smartphones की, जो कि आप खरीद सकते हैं under 25000 रुपीज़ की प्राइस में इस महीने। काफ़ी इंटरेस्टिंग सेगमेंट है दोस्तों 20 से पच्चीस हज़ार रुपये का, और काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल हैं। लेकिन हम आपके लिए लेकर आए हैं Best Phones जो कि आप खरीद सकते हैं। तो अगर आप भी जाना चाहते हैं दोस्तों तो बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं कि जिन भी smartphone की हम बात करेंगे आज के इस वीडियो में, इन सभी के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पे जाके आप इनकी करंट प्राइसिंग और ऑफर को चेक कर सकते हैं। चलिए ज़्यादा टाइम खराब नहीं करते हैं, स्टार्ट करते हैं सीधा नंबर सेवन के साथ। और नंबर सेवन पे है दोस्तों वन प्लस की तरफ से OnePlus Nord CE 3 की मैं बात कर रहा हूँ, जिसका करंट प्राइसिंग है टू फोर ट्रिपल नाइन। हालांकि यहाँ पर आपको कूपन डिस्काउंट मिलेगा, यहाँ पर आपको बैंक ऑफर मिल जाएगा। तो इफेक्टिव इस phone का प्राइसिंग अभी है टू वन ट्रिपल नाइन, जो कि बहुत ही अच्छा प्राइसिंग है दोस्तों इस phone के लिए। सबसे पहले आपको बता दूं दोस्तों, ये कंप्लीट बैलेंस phone है दोस्तों। यहाँ पर कुछ भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं है, लेकिन कुछ कमी भी नहीं है दोस्तों इस phone में। स्टार्ट करते हैं दोस्तों यहाँ पे डिज़ाइन के साथ में। तो टिपिकल वन प्लस जैसा डिज़ाइन आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है इसका रियर पैनल में। फ्रंट साइड से फ्लैट डिस्प्ले है जो कि आता है फ्लूट एमोलेड पैनल के साथ में। वन ट्वेंटी एट्स का स्क्रीन रिफ्रेश यहाँ पे दिया गया है। डिस्प्ले क्वालिटी अच्छा है दोस्तों, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। परफॉर्मेंस के लिए यहाँ पे Snapdragon seven eighty two G chipset का यूज़ किया गया है, जो कि अच्छा चिपसेट है। करीब छह लाख के आसपास के आपको बेंचमार्क स्कोर देखने को मिल जाते हैं। डेली यूजर्स में कोई भी इश्यूज नहीं है, हैवी गेमिंग पे आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो परफॉर्मेंस से ऐसे कोई भी इश्यूज देखने को नहीं मिलने वाले। लेकिन हाँ, अगर मैं बात कर रहा हूँ कैमरा की, तो ये इस phone का की हाईलाइट फीचर आप कह सकते हैं, क्योंकि ये आपको मिलता है Sony I M X eight nine zero sensor के साथ में। फिफ्टी मेगापिक्सल का यहाँ पे प्राइमरी सेंसर दिया गया है और ये काफ़ी अच्छी इमेज को कैप्चर कर लेता है दोस्तों। यहाँ पर हमें ओ I S का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। Phone में पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, एटी वोट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है। ड्यूल स्टूडियो स्पीकर्स भी यहाँ पे दिए गए हैं। ऑक्सीजन ओएस के साथ में आता है दोस्तों, तो कोई कमी नहीं है phone में दोस्तों। सारी चीज़ों को बहुत ही हद तक बैलेंस रखा गया है, तो डेफिनेटली एक अच्छा चॉइस है। लगभग बाईस हज़ार रुपये प्राइसिंग में आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। आज के लिस्ट में ये आ रहा है नंबर सेवन की पोजीशन पर। नंबर सिक्स की बात कर रहे हैं दोस्तों, तो ये आता है iQOO की तरफ से। मैं बात कर रहा हूँ iQoo Neo 7 की, जो कि आपको मिलता है two four triple nine rupees की प्राइस में। अब दोस्तों ये थोड़ा सा पुराना phone हो चुका है, लेकिन फिर भी अपनी प्राइसिंग को, अपने स्पेसिफिकेशन को अच्छे से जस्टिफाई करता है दोस्तों। सबसे पहले यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस अच्छा देखने को मिलता है, क्योंकि यह phone आता है MediaTek Dimensity eighty two hundred chipset के साथ में, जो कि नो डाउट एक बहुत ही पावरफुल चिपसेट है। और परफॉर्मेंस के लिए दोस्तों ये सबसे अच्छा phone भी हो सकता है। यहाँ पे हमें नाइन्टी एफ पी एस का गेमिंग भी देखने को मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों phone का डिजाइन भी ठीक है। फ्रंट साइड से हमें एक फ्लैट डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है सुपर एमोलेड पैनल के साथ में वन ट्वेंटी एट्स का स्क्रीन रिफ्रेश रेट। कैमरा आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा। ओ I S का सपोर्ट यहाँ पे दिया गया है। फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। वन ट्वेंटी what के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में ड्यूल स्टूडियो स्पीकर्स आपको यहाँ पे भी देखने को मिल जाते हैं। तो हाँ, अगर आपको परफॉर्मेंस के लिए अच्छा phone चाहिए लगभग चौबीस पच्चीस हज़ार रुपये प्राइसिंग में, तो आप इसे कंसिडर कर सकते हैं दोस्तों। आज की लिस्ट में ये आ रहा है नंबर सिक्स की पोजीशन पर। नंबर फाइव की तरफ चलते हैं दोस्तों, तो ये आता है मोटो की तरफ से। यह है Moto Edge 40 Neo, जिसका प्राइसिंग आपको करीब बाईस हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिल जाएगा। और ये भी बहुत ही अच्छा ऑप्शन है दोस्तों इस प्राइस में। बहुत सारे की हाईलाइट फीचर आपको इस phone में देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इस phone की डिस्प्ले के साथ में, क्योंकि यहाँ पे दिया गया है एक पी ओलेड पैनल और यहाँ पर आपको कर्व डिस्प्ले भी देखने को मिल जाता है दोस्तों।
वन फोर्टी फोर का स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी दिया गया है। डिस्प्ले क्वालिटी दोस्तों नो डाउट बहुत ही अमेजिंग है और ये इकलौता phone है दोस्तों इस प्राइस रेंज में जो कि आपको वन फोर्टी फोर का स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी दे रहा है। इसके अलावा बात की जाए डिज़ाइन की दोस्तों, तो यहाँ पर भी ये phone पीछे नहीं रहता है, काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है। लेदर फिनिश आपको देखने को मिल जाता है इसके ब्लू कलर में, कुछ और कलर में ब्लैक कलर का ऑप्शन आता है मैट फिनिश के साथ। अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों इस phone के कैमरा की, तो ये दिया गया है 50 मेगापिक्सल के प्राइमरी सेंसर के साथ में। ठीक ठाक से इमेजेस को कैप्चर करता है, मतलब मैं नहीं कहूँगा कि बहुत अच्छा कैमरा है, लेकिन बुरा भी नहीं है दोस्तों। कुछ इमेजेस आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसका कंपेरिजन हमने कुछ और phone के साथ में भी किया है, तो कैमरा में ऐसे कोई इशू नहीं है, लेकिन हाँ इससे अच्छे कैमरा phones हमें इस प्राइस में और देखने को मिल जाते हैं। ओ I S का सपोर्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा दोस्तों। परफॉर्मेंस के लिए MediaTek Dimensity seven zero three zero chipset यहाँ पे दिया गया है और इसका परफॉर्मेंस भी दोस्तों ठीक था। I P sixty eight का रेटिंग आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी यहाँ पे दिया गया है, जहाँ पे सपोर्ट है सिक्सटी एट what के फास्ट चार्जिंग का। ड्यूल स्टूडियो स्पीकर्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है दोस्तों। Phone almost near to stock के साथ में काम करता है, बहुत सारे ब्लोटवेयर आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलते हैं, तो इसका एक्सपीरियंस भी अच्छा हो जाता है। तो डेफिनेटली दोस्तों इस phone को आप कंसिडर कर सकते हैं, अच्छा phone है। हालांकि जब इसका प्राइसिंग लगभग बीस हज़ार रुपये था सेल में या किसी टाइम पे, तो ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ था under ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस में। इक्कीस बाईस हज़ार रुपये की प्राइस में भी दोस्तों ठीक है, लेकिन हाँ अगर ये बीस हज़ार रुपये का हो तो डेफिनेटली इससे अच्छा phone नहीं है। बाईस हज़ार रुपये प्राइसिंग में आज के लिस्ट में आ रहा है नंबर फाइव की पोजीशन पर। और अब बारी है दोस्तों नंबर फोर की, और इसमें आता है रेडमी की तरफ से। रेडमी का latest Redmi Note 13 Pro 5G की मैं बात कर रहा हूँ। टू फोर ट्रिपल नाइन इसका प्राइसिंग होता है, टू फाइव ट्रिपल नाइन होता है, जहाँ पर आपको दो हज़ार रुपये का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाता है या फिर कैशबैक ऑफर देखने को मिल जाता है। तो इस phone को आप करीब चौबीस हज़ार रुपये प्राइस में खरीद सकते हैं। और ये दोस्तों बहुत अमेजिंग phone है, चाहे फिर मैं बात कर रहा हूँ इस phone के डिज़ाइन की, चाहे मैं बात कर रहा हूँ इस phone के डिस्प्ले क्वालिटी की। रियर साइड से भी हमें ग्लास बिल्ड के साथ में देखने को मिलता है दोस्तों। इसके अलावा काफ़ी स्लिम phone है, काफ़ी लाइट वेट phone है। और अगर मैं बात कर रहा हूँ फ्रंट साइड की, तो हालांकि ये फ्लैट डिस्प्ले के साथ में आता है, लेकिन इस phone का डिस्प्ले क्वालिटी नो डाउट बहुत ही अमेजिंग है, क्योंकि यहाँ पे जो बेजल साइज है दोस्तों वो बहुत ज़्यादा कम है, तो ये ऑलमोस्ट फुल व्यू एक्सपीरियंस हमको दे देता है दोस्तों। और काफ़ी सारे लोगों को कर्व डिस्प्ले पसंद नहीं है, तो उनके लिए दोस्तों ये डिस्प्ले परफेक्ट है। जी हाँ, फ्लैट डिस्प्ले के साथ में यहाँ पर हमें बेजल साइज काफ़ी कम देखने को मिलते हैं। सुपर एमोलेड पैनल है, वन ट्वेंटी का स्क्रीन रिफ्रेश रेट है, तो डिस्प्ले क्वालिटी भी दोस्तों काफ़ी अच्छा है। इनफैक्ट यहाँ पर हमें एटीन हंड्रेड का पीक ब्राइटनेस भी देखने को मिल जाता है वन पॉइंट फाइव के रेजोल्यूशन के साथ में। इसके अलावा कैमरा की बात की जाए दोस्तों, तो टू हंड्रेड मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, काफ़ी अच्छी इमेज को कैप्चर करता है दोस्तों। यहाँ पर हमें ओ का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, कुछ इमेजेस आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात कर रहा हूँ phone में परफॉर्मेंस की, तो Snapdragon seven S Gen two chipset के साथ में ये काम करता है दोस्तों। करीब छह लाख के आसपास के आपको बेंचमार्क स्कोर देखने को मिल जाता है। एक डिसेंट सा परफॉर्मेंस आपको दे देगा। हालांकि इससे बेहतर चिपसेट इस प्राइस में अवेलेबल है, लेकिन इस चिपसेट से भी ऐसे आपको कोई इश्यूज देखने को नहीं मिल रहे हैं। जनरल क्लास में ये काफ़ी अच्छे से काम करता है। इनफैक्ट आप हैवी गेमिंग भी कर सकते हैं और इससे हमने टेस्ट भी किया है दोस्तों, मुझे इस phone का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा लगा।
बैटरी 5100 हंड्रेड एमएएच का आपको देखने को मिलेगा, सिक्स सेवन वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट है, ड्यूल यूज स्पीकर्स भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। तो कंप्लीट phone है दोस्तों Redmi Note 13 Pro 5G। मुझे लगता है कि काफ़ी अच्छा ऑप्शन है इस प्राइस में, आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। आज की लिस्ट में ये आ रहा है नंबर 4 की पोजीशन पर। नंबर 3 की बात कर रहे हैं दोस्तों तो ये फिर से आता है iQOO की तरफ से। मैं बात कर रहा हूँ iQOO Z7 Pro 5G की। जी हाँ दोस्तों, ये थोड़ा सा पुराना phone हो चुका है लेकिन फिर भी अभी नंबर 3 की पोजीशन पर है। इसका क्या रीज़न है दोस्तों, बहुत सारे अच्छे फीचर्स आपको इस phone में देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले इस phone का परफॉर्मेंस MediaTek Dimensity 7200 chipset के साथ में आता है दोस्तों। काफ़ी पावरफुल चिपसेट है, करीब 7 लाख से ऊपर के आपको बेंचमार्क स्कोर दे देता है। प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस भी दोस्तों इस phone का नो डाउट बहुत ही अमेजिंग है। इसे हमने काफ़ी अच्छे से टेस्ट किया है और जो रिजल्ट्स हैं वो सच में काफ़ी अच्छे थे। अगर मैं बात कर रहा हूँ phone की डिज़ाइन की तो ये भी काफ़ी अच्छा है दोस्तों। इनफैक्ट इस phone का डिस्प्ले क्वालिटी भी आपको बहुत अच्छा लगने वाला है। ये कर्व डिस्प्ले के साथ में आता है, जहाँ पे सुपर एमोलेड पैनल है, वन ट्वेंटी एट का स्क्रीन रिफ्रेश रेट है और डिस्प्ले क्वालिटी आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये काफ़ी इंप्रेसिव है। कैमरा की बात कर रहे हैं तो 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है, यहाँ पर भी OIS का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। ये भी दोस्तों काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं। फन टच OS के साथ में काम कर रहा है, एंड्रॉइड 13 पे ये बेस है। ब्लोटवेयर वगैरह आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा देखने को नहीं मिलते हैं, नहीं अनवांटेड एड्स वगैरह आपको यहाँ पे परेशान करेंगे। बैटरी 4600 हंड्रेड एमएच का है, लेकिन ये 5000 एमएच से भी ऊपर का काम करता है दोस्तों। इसे हमने काफ़ी सारे phones के साथ में टेस्ट किया है। बैटरी बैकअप इस phone का काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर हमें 66 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। इस phone में आपको सिंगल स्पीकर ही देखने को मिलता है, तो ये कुछ लोगों के लिए डील ब्रेकर हो सकता है, लेकिन फिर भी साउंड क्वालिटी ठीक है दोस्तों। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। लेकिन हाँ, इस phone का जो की हाईलाइट फीचर है वो है इस phone का परफॉर्मेंस। इस phone के परफॉर्मेंस से मुझे आज तक कोई भी इशू देखने को नहीं मिले हैं। इनफैक्ट काफ़ी ज़्यादा पावरफुल चिपसेट है दोस्तों, तो हाँ आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। प्राइसिंग इसका करीब 21 से बाईस हज़ार रुपये के आसपास आपको देखने को मिलने वाला है। तो डेफिनेटली दोस्तों ये एक बहुत अच्छा phone है, इसलिए आज के लिस्ट में आ रहा है नंबर 3 की पोजीशन पर। अब बारी है दोस्तों नंबर 2 की, तो ये आता है रियलमी की तरफ से। Realme 12 Pro 5G की मैं बात कर रहा हूँ। टू फाइव ट्रिपल नाइन इसका प्राइस होता है दोस्तों, दो हज़ार रुपये का बैंक ऑफर मिल जाता है, तो टू थ्री ट्रिपल नाइन यानी कि चौबीस हज़ार रुपये प्राइसिंग में आप इसे खरीद सकते हैं। अब दोस्तों इस phone में बहुत सारे की हाईलाइट फीचर है, हालांकि एक कमी भी है जो कि बहुत ज़्यादा हाईलाइट हो गई है। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों इस phone की की हाईलाइट फीचर की, तो उसमें टॉप पे आता है दोस्तों इस phone का डिज़ाइन। जी हाँ, नो डाउट बहुत ही प्रीमियम डिज़ाइन है दोस्तों। रियर साइड से हमें ये लेदर फिनिश के साथ में देखने मिलता है और बहुत ही सॉफ्ट टच आप कह सकते हैं लेदर यहाँ पे यूज़ किया गया है। तो नो डाउट एक बहुत ही प्रीमियम फील आपको देने वाला है दोस्तों यह है phone. इसके अलावा कैमरा कटआउट भी आप देख सकते हैं, ये भी काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पर आप फ्रेम देखेंगे ये आपको गोल्ड कलर के साथ में देखने को मिलने वाला है। तो काफ़ी प्रीमियम डिज़ाइन का दोस्तों ये phone लगने वाला है। फ्रंट साइड से भी दोस्तों यहाँ पर मैं एक सुपर एमोलेड पैनल देखने को मिल जाता है, वन ट्वेंटी का स्क्रीन रिफ्रेश रेट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा और ये कर्व डिस्प्ले भी है। अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों इस phone के कैमरा की, तो यहाँ पे दिया गया है 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर, जहाँ पे सोनी का I M X eight eight टू सेंसर यूज़ किया गया है। ये अच्छा सेंसर है दोस्तों, इसे हमने टेस्ट किया है। आप यहाँ पर कुछ इमेजेस देख सकते हैं। इस phone में दोस्तों आपको टेलीफोटो लेंस भी देखने को मिल जाता है और यहाँ पर हमें ट्वेंटी एक्स का सुपर जूम भी देखने को मिल जाता है। अगर मैं बात कर रहा हूँ बैटरी की तो फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी यहाँ पे दिया गया है और यहाँ पर आपको सिक्सटी सेवन वोट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है। ड्यूल स्टूडियो स्पीकर्स भी यहाँ पे दिए गए हैं। Realme U I five point O version के साथ में काम करता है, यानी कि एंड्रॉइड 14 पे दोस्तों ये बेस है। और हाँ, अगर मैं बात कर रहा हूँ परफॉर्मेंस की, इस phone में दिया गया है दोस्तों स्नैपड्रैगन सिक्स जेन वन चिपसेट। अब नंबर पे मत जाइएगा दोस्तों, ये ऑलमोस्ट सेम है Snapdragon seven S gen two chipset के कंपैरिजन में। जी हाँ, लगभग वैसा ही परफॉर्मेंस हमें इस phone में भी देखने को मिलता है। अब नंबर चेंज हो गया है तो थोड़ी सी क्या होती है मेंटलिटी ऐसा हो जाती है कि ख़राब चिपसेट है या फिर लोअर चिपसेट है। लेकिन दोस्तों अगर आप स्पेसिफिकेशन को देखेंगे, अगर आप प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस को देखेंगे तो ये स्नैपड्रैगन सेवन एस जेन टू जैसा ही परफॉर्म करता है। तो दोस्तों मुझे तो नहीं लगा कि इसके परफॉर्मेंस में कहीं भी, भी कमी है। तो हाँ, इस phone का परफॉर्मेंस भी हमें अच्छा देखने को मिल जाता है। तो कुल मिलाकर दोस्तों ये एक बहुत ही कमाल का phone है इस प्राइस रेंज में, आप जरूर इसे कंसिडर कर सकते हैं। आज की लिस्ट में ये आ रहा है नंबर टू की पोजीशन पर। और फाइनली बात की जाए दोस्तों नंबर वन की, तो ये आता है पोको की तरफ से। मैं बात कर रहा हूँ Poco X six Pro five G की। इसका प्राइसिंग आपको मिलेगा टू सिक्स ट्रिपल नाइन, लेकिन दो हज़ार रुपये का आपको बैंक ऑफर मिल जाएगा। तो पच्चीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में आप इस phone को खरीद सकते हैं। और इस प्राइस में दोस्तों ये एक बहुत ही कमाल का ऑप्शन है, क्योंकि यहाँ पे दिया गया है MediaTek Dimensity eighty three hundred ultra chipset, जो कि एक बहुत ही पावरफुल चिपसेट है दोस्तों। करीब तेरह लाख से भी ऊपर की बेंचमार्क स्कोर यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। बहुत सारे ब्रांड दोस्तों ऐसा परफॉर्मेंस में तीस से पैंतीस हज़ार, चालीस हज़ार रुपये प्राइस में भी नहीं दे रहे हैं, जो कि यह phone ऑफर कर रहा है सिर्फ पच्चीस हज़ार रुपये प्राइसिंग में। तो अगर आपको हार्डकोर गेमिंग के लिए कोई phone चाहिए, अगर आपको मेनली परफॉर्मेंस के लिए कोई phone चाहिए, तो इससे अच्छा phone नहीं है दोस्तों पच्चीस हज़ार रुपये प्राइसिंग में। तो हाँ, इस बात को आप ध्यान में रख लीजिएगा, परफॉर्मेंस के लिए अगर आपको phone चाहिए तो Poco X6 Pro सबसे अच्छा phone है। इसके अलावा दोस्तों phone का डिज़ाइन ठीक है, मतलब बहुत ज़्यादा प्रीमियम नहीं है। फ्रंट साइड से भी आपको एक फ्लैट डिस्प्ले देखने को मिलता है, हालांकि डिस्प्ले क्वालिटी अच्छा है दोस्तों, सुपर एमोलेड पैनल है, काफ़ी ब्राइट डिस्प्ले है, एटीन हंड्रेड का पीक ब्राइटनेस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, वन ट्वेंटी एट्स का स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी है। अगर मैं बात कर रहा हूँ कैमरा की दोस्तों, ये भी ठीक है, सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर हमको देखने को मिलता है, ओ इसका सपोर्ट भी है। अगर हम बात कर रहे हैं बैटरी की, तो फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी है, सिक्सटी सेवन वोट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट है, ड्यूल स्टूडियो स्पीकर्स हैं, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है। बाकी सभी चीज़ें दोस्तों अच्छी हैं। Phone का डिज़ाइन थोड़ा सा और ज़्यादा प्रीमियम होता तो डेफिनेटली ये और महंगा phone लगता। हालांकि कॉस्ट कटिंग यहाँ पे भी करनी पड़ेगी, क्योंकि पच्चीस हज़ार रुपये प्राइसिंग में आपको बहुत सारे फीचर ऑफर कर रहे हैं। तो हाँ दोस्तों, अभी के हिसाब से best phone पच्चीस हज़ार प्राइसिंग में बनता है Poco X six Pro five G. तो कुल मिलाकर दोस्तों ये थे टॉप सेवन best smartphone जो कि आप खरीद सकते हैं under twenty five thousand rupees की प्राइस में इस महीने। मुझे पूरी उम्मीद है दोस्तों इस वीडियो को देखकर आप लोग बेहतर डिसीजन ले पाएंगे। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा दोस्तों। अगर आप चाहते हैं ऐसे और वीडियो देखना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहे। आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।